नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Sangeeta's Pen में। प्राचीन काल से भगवान की पूजा अर्चना के लिए मंदिरों में धूप दीप जलाई जाती है, लेकिन पहले के समय में पूजा अर्चना के लिए मंत्रों का उपयोग किया जाता था। मंत्रों के माध्यम से अग्नि प्रज्वलित की जाती थी, लेकिन आज के समय में इसके लिए माचिस का उपयोग किया जाता है। लोग धूप दीप जलाने के लिए पूजा घरों में, घर के मंदिरों में माचिस का उपयोग करते हैं। हालाँकि ऐसा करना गलत नहीं होता है। ऐसा माना जाता है कि पूजा घर में माचिस रखने से कई अनेक परेशानियाँ आती हैं। पूजा घर में माचिस रखना वर्जित है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे कि आखिर क्यों माचिस रखना वर्जित है पूजा घर में, इसके क्या प्रभाव होते हैं। तो इन सभी जानकारियों के लिए आप वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो आपको उपयोगी लगे तो इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे हर इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण जानकारी आपको मिल सके। तो आइए जानते हैं कि घर के मंदिर में क्यों नहीं रखनी चाहिए माचिस। माचिस को नकारात्मक शक्तियों का प्रतीक माना जाता है। यही वजह है कि पूजा घर में माचिस रखने की मनाही होती है। पूजा घर में, पूजा घर को घर के सबसे पवित्र स्थानों में से एक पवित्र स्थान माना जाता है और पवित्र स्थान पर ज्वलनशील सामग्री को रखना अशुभ माना जाता है। इससे नकारात्मक ऊर्जा आती है, इसीलिए पूजा घर में माचिस या लाइटर को रखने की मनाही होती है। पूजा घर में माचिस रखने से जो हम पूजा करते हैं उसके भी पूरे फल नहीं मिलते हैं। ये ज्वलनशील चीज़ें, चाहे माचिस हो या लाइटर हो, ये नेगेटिव एनर्जी को बढ़ाते हैं। पूजा घर में माचिस रखने से हमें पूरी पूजा का फल नहीं मिलता। पूजा के जो भी फल होते हैं, जो भी हमारी इच्छा होती है वो पूरी नहीं होती। आप घर की रसोई या किसी और जगह पर माचिस को रखें। बेडरूम में भी माचिस नहीं रखनी चाहिए। कहा जाता है कि इससे दाम्पत्य जीवन प्रभावित होता है और कई बार तो इतने कम स्पेस होती है, हम सिंगल सिंगल रूम्स में रहते हैं तो वहाँ पर बेडरूम में ही पूजा स्थल होता है। तो आप इन बातों का खास ध्यान दें कि अपने बेडरूम में और अपने पूजा के घर पे, पूजा स्थल पे, मंदिर पे माचिस भूल कर भी ना रखें। इन इसके अलावा कुछ बातें और हैं जिनका आपको ध्यान रखना चाहिए। भगवान को पूजा के लिए जो फूल चढ़ाए जाते हैं वो हमेशा ताज़े रखें, कभी भी मुरझाए हुए या सूखे हुए फूल भगवान के मंदिर में ना चढ़ाएं। और जो फूल आप सुबह चढ़ाते हैं, संध्या के समय जब पूजा करते हैं तो इन फूलों को भगवान के शीश से उतार कर उनके चरणों पर रख दें। अगर आप बासी या मुरझाए हुए फूल भगवान को चढ़ाते हैं तो इससे आपके घर में परेशानियां आती हैं, घर की तरक्की रुक जाती है। साथ ही भगवान की टूटी फूटी मूर्तियां भी आपके मंदिर में नहीं होनी चाहिए, घर में भी टूटी फूटी मूर्तियां नहीं होनी चाहिए। भगवान की रौद्र रूप की तस्वीर भी आपके घर में नहीं होनी चाहिए। बहुत से लोग नटराज की मूर्ति रखते हैं घर पे, लेकिन कहा जाता है कि ऐसी मूर्तियाँ घर पर रखने से कलेश बढ़ता है, चाहे आप इसे सौ पीस पर रखें या फिर आप इसे अपने पूजा स्थल पर रखें, ऐसी मूर्तियों को नहीं रखा जाता है। इसके साथ एक ख़ास बात और बताना चाहूँगी, बहुत ज़रूरी है, बहुत से लोग ऐसी भूल कर देते हैं, उन्हें कई बार गिफ्ट में मिली रहती है बहुत सी ऐसी मूर्तियाँ जो भगवान की होती है और वही मूर्तियाँ उनके घर पे पहले से भी होती है। तो किसी भी भगवान की दो मूर्तियाँ कभी भी आपके घर पे या पूजा स्थल पे नहीं होनी चाहिए। ये गलतियाँ आप भूल कर भी ना करें। मंदिर में पूर्वजों की तस्वीर या कोई साधु संत तपस्वी होते हैं जो उनकी तस्वीर भी नहीं लगाई जाती है। तो इन कुछ बातों का आप विशेष रूप से ध्यान दें। हालांकि ये जानकारियाँ मान सामान्य मान्यताओं के आधार पर ही हैं, इनके लिए Sangeeta's Pen यूट्यूब चैनल कोई पुष्टि नहीं करता, लेकिन कहा जाता है ऐसा, तो उसी विषय पे वीडियो बनाया है। और बहुत से लोग कमेंट के माध्यम से भी कहते हैं कि पूजा स्थल पर क्या चीज़ रखें क्या ना रखें, तो इसी विषय पे मैंने वीडियो बनाया। अगर आप इस टॉपिक पर और डिटेल से जानना चाहते हैं तो आप मेरे ब्लॉग Sangeeta's Pen डॉट कॉम पर विजिट करें, वहाँ पर आपको डिटेल में जानकारियाँ मिल जाएंगी। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर करें और वीडियो के कमेंट में जय माता दी अवश्य लिखें। Thank you for watching.